हक की खातिर लड़ रहे मुजरिम बनोगे। जी हाँ, तीस्ता हो या हिमांशु कुमार, अब न्याय का ये नया पैटर्न दिखाई दे रहा है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में न्याय मांगना, इंसाफ मांगना अब जोखिम का काम हो गया है। हिमांशु कुमार को सुनाया गया जुर्माना शायद इसी का एक सबूत है, इसी पैटर्न को दिखाता है। गांधीवादी कार्यकर्ता हिमांशु कुमार को सुप्रीम कोर्ट ने 2009 के एक मामले में, जिसमें उन्होंने आदिवासियों के लिए इंसाफ मांगा, उसमें जुर्माने की जुर्माने की सजा सुनाई गई है। पांच लाख जुर्माना और ना देने की स्थिति में जेल। इतना ही नहीं, कोर्ट ने राज्य सरकार को यह कहा है कि वह चाहे तो उनके खिलाफ धारा 211 के तहत मुकदमा भी कायम कर सकती है। ये क्या है पूरा मामला, ये जुर्माना क्यों है, ये सजा क्यों है, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं खुद हिमांशु कुमार जी। हिमांशु जी, NewsClick में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूंगा, इसको लेकर तमाम लो, लोगों में ये संशय है, ये मन में सवाल है कि एक गांधीवादी कार्यकर्ता, उसे एक आदिवासियों के लिए इंसाफ मांगने पर जुर्माना हुआ और जेल तक जाने की नौबत है अगर आपने जुर्माना नहीं दिया, तो क्या है ये पूरा मामला, पहले आप हमें ये समझाइए।
जी। आ, मैं और मेरी पत्नी उन्नीस सौ बयानवे में दिल्ली छोड़कर छत्तीसगढ़ के Dantewada में चले गए थे और हमने वहाँ एक पेड़ के नीचे रहना शुरू किया था। हमारे पिताजी स्वतंत्रता संग्राम में थे, गांधी जी के आश्रम में रहे, गांधी जी के साथ, और हमारे पिताजी कहा करते थे कि बापू बोलते थे कि नौजवानों को गांव में जाके काम करना चाहिए।
बेशक।
तो फिर हम लोगों ने तय किया कि हम लोग गांव में जाके काम करेंगे। तो उन्नीस सौ बयानवे में अपनी शादी के 20 दिन के बाद मैं और मेरी पत्नी दिल्ली छोड़ करके अपने सूटकेस पैक करके छत्तीसगढ़ चले गए और हमने एक पेड़ के नीचे रहना शुरू किया।
यानी आपने घूमने के लिए कहीं कश्मीर और मनाली ये नहीं चुना, आपने Dantewada चुना।
नहीं, मैं अक्सर कहता हूँ कि हम लोगों का हनीमून 18 साल चला।
<laughs> जी।
हम लोग वहाँ जंगल में रहे और पेड़ के नीचे रहना शुरू किया। फिर गांव वाले ने झोंपड़ी बनाई हमारे लिए। फिर धीरे धीरे आश्रम विकसित हुआ और वो सात एकड़ में आश्रम फैला, एक हज़ार कार्यकर्ता हो गए, बहुत चार जिलों में काम फैल गया, तरह तरह के काम होने लगे। और उस समय हम लोग NALSA, National Legal Aid Services Authority, जो सुप्रीम कोर्ट की संस्था है, उसके मेंबर थे।
जी,
और उसमें जो डिस्ट्रिक्ट जज थे वो हमारे साथ इतवार के रोज या दूसरे मजिस्ट्रेट गांव में, आदिवासियों के गांव में कैंप करते थे। क्योंकि वो लोग स्थानीय भाषा नहीं जानते थे, मैं जानता था, तो मुझे लेके जाते थे और हमें अपना मेंबर बनाया था उन्होंने हमारी संस्था को। और उसमें हम और जज साहब आदिवासियों को ये समझाते थे कि अपनी गरीबी को न्याय प्राप्ति में बाधा मत बनने दो, यदि आपके साथ अन्याय हो तो आप कोर्ट आइए, आपको फ्री वकील मिलेगा, न्यायिक सहायता मिलेगी। तो हमने वही किया।
मतलब आप आदिवासियों को जागरूक कर रहे थे, उन्हें पढ़ा रहे थे, उन्हें समझा रहे थे उनके अधिकार।
जी, हम लोग शिक्षा पर काम कर रहे थे, हम लोग स्व सहायता समूह बना काम कर रहे थे, हम लोग तालाब खोद रहे थे, हम लोग श्रमदान से डैम बना रहे थे।
जी जी। उस समय सरकार भी आपका सहयोग कर रही थी।
मैं डिस्ट्रिक्ट की हर कमेटी का मेंबर हुआ करता था, मैं ऑनरेरी मजिस्ट्रेट था।
जी।
मैं डिस्ट्रिक्ट जज के साथ बैठकर डायस पर बैठकर लोक अदालत में सुनवाइयाँ करता था और समझौते कराता था।
लेकिन फिर 2009 में क्या बदल गया?
आ, असल में जब नई आर्थिक नीतियां आईं तो पूंजी गरीब इलाकों की तरफ दौड़ने लगी ताकि वहां पर संसाधनों पर कब्जा किया जा सके। Africa, Latin America, South Asia और भारत में वो आदिवासी क्षेत्रों में दौड़ रही थी।
जी।
और जो जमीनों पर फिर ये कब्जे हो रहे थे मल्टीनेशनल कंपनियों के, तो छत्तीसगढ़ में 100 एमओयूज किए सरकार ने और उसके बाद जो संवैधानिक तरीका है उस तरीके से तो जमीन ली नहीं जा सकती, क्योंकि वो तो ये कहता है, पांचवीं अनुसूची क्षेत्र है, कि आपको आदिवासियों की ग्राम सभा की इजाजत लेनी पड़ेगी।
जी जी। इजाजत लेनी होगी। जी बिल्कुल, बेशक।
तो वो तरीका तो सरकार को लगा कि इससे तो असंभव है। अब सरकारें जो हैं वो भयानक रिश्वतें ले लेती हैं। उस समय जो मुख्यमंत्री थे उनके बेटे का स्विस स्विट्जरलैंड लैंड में बैंक अकाउंट का तो नंबर प्रशांत भूषण ने मीडिया को दे दिया था। पनामा में उनके बेटे अभिषेक सिंह का नाम आया।
तो ये जो केस आया इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, जो Dantewada का केस हुआ जी,
हाँ जी, तो अब जब इतना रिश्वतें ले लेते हैं उसके बाद संविधान का पालन कैसे करते? तो उन्होंने क्या किया कि पांच हजार गुंडे इकट्ठे करे, उनको थ्री नॉट थ्री राइफलें दी और उनको कहा तुम लोग स्पेशल पुलिस ऑफिसर हो।
जो Salwa Judum और ये सब चला है।
और फिर Salwa Judum नाम का एक अभियान शुरू किया और उसमें साढ़े छह सौ गांव जला दिए,
जी जी। वो तो सुप्रीम कोर्ट ने भी उस Salwa Judum को खारिज किया, विरोध।
उसको संविधान विरोधी घोषित किया।
जी जी
उसी दौरान ये गांव जलाए जा रहे थे, आदिवासियों की हत्याएं चल रही थीं। सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया कि गांवों को दोबारा बसाओ, तो सरकार ने तो नहीं बसाया, हमारी संस्था ने 40 गांवों को दोबारा बसाया।
जी।
उसमें से एक गांव था नेंड्रा, वहां हम लोगों ने उस गांव को बसाया और हमारे कार्यकर्ता रह रहे थे ताकि सिक्योरिटी फोर्सेस दोबारा ना उजाड़ दें गांव को। पड़ोस में ही ये गोमपाड़ गांव था।
तो गोमपाड़ गांव में ये 16 आदिवासियों की को मारा गया, जिसमें स्थानीय पुलिस थी और कोबरा बटालियन सीआरपीएफ।
मतलब ये एक आरोप है आदिवासियों का कि वो उसमें पुलिस और उन्होंने जी जी जी
हाँ, आदिवासियों ने कहा, हमारे पास आए कि हमें ऐसे ऐसे ये मारा है और आप मदद करो हमारी।
इंसाफ के लिए।
तो हमने फिर सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस को, human right organisation, PUDR, Sudha Bhardwaj आई थी उसमें, हम सब लोग इकट्ठे हुए और हम लोगों ने वहाँ एक जन सुनवाई रखी। उसमें आदिवासी सब आए और उन्होंने सब बताया कि ऐसे ऐसे हुआ है। हम उन लोगों को लेकर के दिल्ली आ गए। दिल्ली आकर के हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में बैठक रखी। उसमें वो आदिवासी थे, एक महिला थी सोड़ी संबो, जिसके पाँव में गोली मारी गई थी और उसकी टखने की हड्डी का टुकड़ा उड़ चुका था, उसने भी अपने सब व्यथा बताई। मीडिया था सारा, प्रशांत भूषण, नंदिनी सुंदर, अरुंधति रॉय, ये सब लोग थे। और आदिवासियों ने अपनी सब कहानी बताई, पूरी दिल्ली में मीडिया थी। उसके बाद फिर हम एच आर आइलैंड गए, वहाँ पिटीशन साइन हुई और अगले दिन सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल हो गई और आदिवासी गांव चले गए। इसी दौरान
तो आपने सुप्रीम कोर्ट में एक जांच की मांग की दरअसल।
हाँ, वो पिटीशन में हमने कहा कि भाई ये जांच कराइए, क्योंकि पुलिस ने हम हत्या की है, आरोप है कि पुलिस आरोपी है, तो
जी जी हाँ, एक पुलिस का पक्ष है, एक आदिवासियों का पक्ष है, जो भी है उसकी आप एक भरोसा नहीं, एक जांच जी
जी, तो हमें पुलिस पर भरोसा नहीं है, इसलिए आप एसआईटी बना दीजिए या तो या फिर सीबीआई से जांच करा, ये हमारी मांग, आदिवासियों की मांग थी।
सीबीआई जी
और उसके बाद ये लोग जब वापस गए, इसी दौरान छत्तीसगढ़ में मेरी हत्या की कोशिश शुरू हो गई। तो मुझे दस, चार दिसंबर 2010 को छत्तीसगढ़ छोड़ के निकलना पड़ा। उस रात मेरी हत्या होने वाली थी और अगले दिन ये आदिवासी मेरे से मिलने आने वाले थे। तो मैं रात को निकल गया, नहीं तो हत्या हो जाती। और सुबह ये आदिवासी आए, छह आदिवासी आए थे बारह पेटिशनर में से। उन छह का पुलिस ने किडनैपिंग कर लिया। उसका वीडियो हमारे पास मौजूद है। वहां पर कुछ बाहर से मीडिया आई हुई थी, जिसमें बॉम्बे वगैरह से पत्रकार थे, उन्होंने वीडियो बना लिया। पुलिस ने किडनैप कर लिया छह पेटिशनर को और फिर दिल्ली ला करके कहा कि साहब हम उनके बयान कराना चाहते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है, तीस हजारी में बयान दर्ज करवा दो। उसमें उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता किसने मारा।
जी
अब सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि पिटीशन में इन्होंने कहा पुलिस ने मारा और तीस हजारी में बोला कि हमें नहीं पता किसने मारा। अब जब किडनैप करके लाई है पुलिस, उनको जान से मारने की धमकी देकर लाई है। अच्छा, उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि हिमांशु झूठ बोल रहा है या ये हमारे लोग मारे नहीं गए या हमारे हमने ये पिटीशन दबाव में डाला, ऐसा कुछ नहीं बोला। उन्होंने कहा कि यूनिफॉर्म में अनआइडेंटिफाइड लोग आए और वो हमारे घर वालों को मार के चले गए।
यही आपकी मांग थी कि भाई जो है उसकी जांच हो जाए, एसआईटी हो जाए या सीबीआई, जो भी है वो पता लगे।
जी।
जी।
और उसके बाद उन लोगों को फिर कई महीने किडनैप करके रखा गया। वो तो सोड़ी संबो जिसके पाँव में गोली लगी थी उसको भी किडनैप कर लिया गया था।
खैर 2010 में सुप्रीम कोर्ट में छत्तीसगढ़ सरकार ने कहा हिमांशु कुमार माओइस्ट सपोर्टर है, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना, फटकार लगाई, खबरदार जो इनको ऐसा बोला। तो 2017 में फिर इन्होंने कहा कि सोनी सोनी सोरी और हिमांशु कुमार दोनों पर जुर्माना लगाया जाए क्योंकि ये झूठ बोलते हैं। बताओ, सोनी सोरी को भी कह रहे हैं ये भी झूठ बोलती है।
जी।
फिर 2022 में आकर के फिर से इन्होंने अभी एक एप्लीकेशन डाली कि ये लोग झूठ बोलते हैं, और इस बार सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सुन ली और कहा कि ये पिटीशन झूठी है, हिमांशु कुमार 5 लाख रुपया जमा करें और उनको।
मतलब आपकी पूरी उम्र एक तरह से बीत गई गांधीवाद का प्रसार प्रचार करते हुए। आपके तो हम सोशल मीडिया पे तस्वीरें भी देखते हैं तो चरखा ही काट रहे हैं, लोगों को पढ़ा रहे हैं, लोगों के बीच हैं, आज भी जो कहानियाँ लिखते हैं। तो आदिवासियों की दरअसल आप वैसे आप बताएं इससे अलग हटके कि क्या दशा आप इस समय भी देखते हैं, और इस जब आपको इस तरह का एक जुर्माना लगाया गया तो उनके बीच जब ये खबर पहुंची तो उनकी क्या प्रतिक्रिया रही?
देखिए, आदिवासी तो इस वक्त बहुत दुखी भी हैं, गुस्से में भी हैं, और वो कह रहे हैं कि हम गुरु, मुझे गुरुजी बोलते हैं कि हम गुरुजी को जेल तो नहीं जाने देंगे और हम एक एक रुपया जमा करके 5 लाख जमा कर देंगे कोर्ट में।
जी।
तो मैंने भी और सोनी सोरी जो मेरी साथी हैं और एक वक्त में स्टूडेंट रह चुकी हैं, उन हम दोनों की एक राय है।
जी।
हम लोगों ने कहा कि जुर्माना क्यों देंगे, हम लोग वहां बस्तर की भाषा में हम लोग इसको दंडुम बोलते हैं, दंडुम, कि हम क्यों दंडुम देंगे, हमने क्या गलती की है, न्याय मांगना कोई जुर्म थोड़ी है।
जी। अच्छा। जी, बेशक।
और अगर सुप्रीम कोर्ट ने गलत फैसला दिया है तो हम ये कोर्ट का फैसला नहीं मानते, हम इसे एक जज का गलत फैसला मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट तो जनता की इंस्टीट्यूशन है, सुप्रीम कोर्ट की रक्षा तो हम करेंगे।
तभी आप ये सोच रहे हैं कि अब एक पुनर्विचार याचिका दायर की जाए,
पुनर्विचार याचिका भी डाली जाएगी और इस फैसले को कबूल नहीं किया जाएगा, हम इस फैसले को स्वीकार नहीं करेंगे, यह गलत फैसला है, हम जेल जाएंगे लेकिन जुर्माना नहीं देंगे,
जुर्माना नहीं देंगे।
हम जुर्माना नहीं देंगे, क्योंकि हम ये मानते हैं कि न्याय मांगना कोई अपराध नहीं है।
बेशक ये तो सही बात है। खैर इससे अलग हटके अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका जो पूरा एक ये अनुभव है, मतलब आप लोगों के लिए काम करते रहे, लोगों के लिए लड़ते रहे, अब आपको एक सज़ा सुनाई जा रही है, और इस समय जो पूरा एक माहौल देख रहे हैं, चाहे वो तीस्ता को लेकर है या हिमांशु कुमार को लेकर है या पत्रकार जुबेर का मसला है या मेधा को है, ये सब क्या आप क्या देख रहे हैं, ये सब क्या संदेश क्या है?
संदेश ये है कि इस वक्त जो सत्ता है वो एकदम अन्यायी, जालिम और जन विरोधी हो गई है, लोगों की विरोधी हो गई है। कि अब तीस्ता का क्या मामला है कि भाई वो एक वकील थी, वकील के पास लोग आए कि साहब हमारे लोगों का कत्ल हो गया, आप कोर्ट में हमारा मुकदमा लड़ दो, उसने मुकदमा लड़ दिया, अब कि वकील को जेल में डाल दो।
जी।
ये क्या तरीका हुआ, ये क्या बात हुई?
तो ये सब जो एक नया संदेश है वो शायद जो एक बात चल भी रही कि प्रतिरोध की जितनी आवाज़ें हैं उन्हें दबाया जाए, उन्हें दब, रोक दिया जाए, क्या ऐसा है?
देखिए ऐसा है, इतिहास जब इस दौर के बारे में लिखेगा तो वो ये नहीं लिखेगा कि जुल्म करने वाले लोग कितने महान थे, वो कितनी बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे थे, वो कितने कत्ल कर सकते थे, उन्होंने कितने बड़े बड़े दंगे करा दिए, ये नहीं लिखेगा। वो ये लिखेगा उस वक्त सच्चाई के लिए कितने लोग खड़े थे, कौन कौन लोग उस वक्त जेलों में गए, कौन लोग थे जिन्होंने गर्दनें नहीं झुकाई, कौन लोग थे जिन्होंने सर नहीं झुका दिया, उन लोगों में हम लोगों का नाम आएगा। बस यही खुशी है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वो कहा भी गया कि उनका जो फ़र्ज़ है वो अहले सियासत जाने।
मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे।
आपका पैगाम मोहब्बत है और हमारा काम है कि हम सब पक्ष, सारे पक्ष जनता के सामने रख दें, उसके फैसले के लिए जनता की अदालत में।
बेशक।
ये था हिमांशु कुमार जी का पक्ष, जो आदिवासियों के लिए लड़ाई लड़ते रहे हैं और आगे भी शायद उनका ये काम बदस्तूर जारी रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया NewsClick से बात करने।
Thank
धन्यवाद।